आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार इस बीच मौझूदा सरोकार के दर्जा प्राप्त राजमंत्री वीरेंद्र तिवारी से हमारे समवादाता ने खास बात चीत की उत्रपरदेश में 2022 में विधानसवा चुना होने हैं भी बात करें निर्वाचा नायोग की तो निर्वाचा नायोग ने भी चुनावी तारीकों का एलान कर दिया है हमारे इसको लेकर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है दर्जा प्राप्त राजमंत्री बेंतिवारी इसे हम बात करेंगे और जानेंगे सर चौथे चरण का नामंकन की डेट भी आ गई और नामंकन हो रहे हैं लेकिन भारती जंता पार्टी ने अभी तक के सीटों का मोहलान छोड़ करके पार्टी ने तो तनी विजार कर लिया है किसी भी समय उन विधानसवा सीटों भी प्रत्यास्य घोशना हो सकती है प्रदेश की योगी सरकार ने लगातार समाज के सभी वर्गों के उत्थान विकास चिंता की है नोजवानों युवाओं को भी रोजगार देने का काम किया है पुरे प्रदेश में विभिन योजनाओं माध्यम से लगवग 18 लाख युवाओं को रोजगार देने का काम किया है स्वय मुद्यम लगा करके सबकार विविवन उजनाओं के माद्यम से युवाओं ने रोजगार पाया है उसका लाब ले रहे हैं विपजपास विकास इतना ज़्यादा भादपा सरकार ने किया है उनके पाद कोई मुद्दा नहीं है इसनाते वो अनर्गल पलाब कर रहे हैं बादपा ने पाद सालम जो विकास के कार किये हैं केंद की मोदी सरकार ने जो साड़े साथ साल में विकास कार किया है उससे जनकता पुरा लाब भानित हुई विविवन पार की ओजनाओं से लाब मिला है प्रदेश का मद्दाता प्रसंद है और 2017 के चुनाओं से आगे बढ़कर 2022 के चुनाओं में प्रदेश का मद्दाता तीन सो से अधिर सीटे जिदा करके फिर से पच्चनमों सरकार बादपक मनाएगा प्रदेश की अगर बात करें जिस तरह से किसान आंदोलन भी चलता रहा और इस वक्त भारती जंदा पार्टी के जो शीर से नेता है वो लगतार पूरी तरह से प्रदेश में चुनाओं में उत्रे हुए किसानों में अभी भी नाराजगी बादी है कोई नाराजगी नहीं है प्रदेश के चुनाओं में पार्टी के सभी वारे राठ्य नेता हर विदान सभाद शेत्म में प्रवास करेंगे किसान और जाट कोई भाजपा नाराज नहीं 2017 में 2019 में जाट समाज के मद्दाताओं ने भाजपा उड़ किया था 2022 के चुनाओं में भी किसान थेशी सरकार किसानों के लिए लाब के काम करने वाली सरकाई जाट और किसान सब भाजपा उट करेगा तो ये थे हमारे साथ दरजा पराप्त राज मंत्री बे अंतिवारी जिनका साफ तोर से ये कहना है कि 2022 के चुनाओं में भाटी जन्ता भाटी फिर तीन सो से उबाटी उपर सीटे लाने वाली है और कि रही बात किसानों की तो जिस तरीके से लोग कहन रह तो इनका साफ तोर से ये कहना है किसान बिलकुल नहीं नाराज है और पुली तरह से संतुच नहीं लखनौ से असर खान फ्राइम। तो नहीं नगीना से बीजेपी प्रत्याशी ये श्वंद सिंग के लिए वोट की लोगों से अपील भी की। विदान की सुविदा, लेटिन की सुविदा, गैस स्लिंडर की सुविदा, बिजली की सुविदा, ये सब भाते जनता पार्टी के कार्यकाल में परतियक व्यक्ति को मिली हैं। एक विकास का दोर है और उस विकास के दोर में नगीना विदान सभा इसलिए पिछड़ जाती है क्योंकि यह विदायक भाजपा का नहीं है। इसलिए उन्होंने कहा है कि भाजपा को जीताओ और डाक्टर ये सुन्त को अगर आप अपना विदायक बनाते हो तो विकास यहां पर चरम प्रताप गड़ के रांपूर खास विदान सभा शेत्र में भाजपा प्रत्याशी के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। इसे दातनगर में कपिल वस्तु विदान सभा से गोशित समाजबादी पाठी के प्रत्याशी विजपासवान के पहुशने पर कारिकरताओ ने उनका भाव्य स्वागत किया इस मौके पर सपाईयों में काफी जोश के साथ उत्साह भी देखा गया। 2012 में सपा से दिर्वाचित हुए थी, 2017 के विदान सभा चुनाओ में सपा ने इन्हें दो बारा प्रत्याशी बनाया था लेकिन ये भाजुपा से चुनाव हार गय थी। इस बार भी सपा ने इन्हें कापिल वस्तु विदान सभा सीच से टिकर दे कर बैदान में उतारा इस बार हमारे नौजवानों, किसानों, बाताओ, बहनों का जो उमीद योगी सरकार के लोगों ने, इनके विदायक, इनके मंत्री, इस सरकार के लोगों ने सुक्षेन जो चीना है, सबका अधिकार चीना है, मेरा नेता दड़ी अखले से आदो जी, हमको अपना परत्यासी परत्यासी को अपने सरफे बिठाके, अपने गले लगाके, सब लोग साथ देने के वादा कर रहे हैं, आज मैं अपने कपिल बस्तुभी। हम लोग सबसे बड़ा मुद्दा, विकास का मुद्दा, चुक्त भारती जनता पार्टी की सरकार ने कोई विकास कार नहीं किया, किसी भी वर्ग के लिए कोई हितकारी लावकारी योजनाय नहीं आएं, और जो योजनाय हमारे मान नीराष्टी अध्यस अक्रिस यादू, जी ने चालू की थी, उनी योजनाव को भी बंद करने के काम किया है उन्होंने, और बहुत सारे जो उन्होंने काम कराये थे, उनके उध्गाटन का उध्गाटन ने किया, और सारे प्रदेश की सम्भानिक जनता बहुत परिसान है, हर वर्ग परिसान है, चाहा हो किसान हो, मजदूर हो चाहा हमारी बहन बेटियां हूँ सब वो अरक परिसान है सारे लोग चाहते हैं इस बार बदलाओ की भावना है और हो चाहते हैं कि इस बार अकलेस जादो जी के नियतत्त में प्रदेश में सरकार मने और जिस तरह से विकास रुग गया था प्रदेश का उस तरह स अपना नाम खान बताया है प्रदीप चौधरी का कहना है कि बढ़ती लोग प्रियता से विपक्षी दल बॉख ला गए है इसलिए बहर से उन्हें धमकी दिलाई जो रही है पूरे मामले में प्रत्याशी प्रदीप चौधरी ने पुलिस को पूरे मामले की तहरीर दी है औ कि मैं 65 सब अचेटिप बाडर के बाड़ के बेटाशी कि ने जो उसके चववय नाट पे मेरे जो भाहिया सौनो चौधरी उसपे घूद रहता ना उस पर घूद रहता नो तो में दंगी हैं के बई मटिक चौधरी खाहा है उसे ने का जी बोलो उसरदार ने पर प्छार कर कि लिगा बहुं तो तो बहरी संका सब्सक्राइब हुआ उसके कारण इसके कहां से थे कहां से आई लिगा हुआ उसके बीचे बाथि फटिक परिया सदेज निगल लिए है। इस तहरी पर थाना को तॉली देहात में एक मुकदमा दर्श किया गया है उचित्धाराओं में तथा वो फोर नम्मर साहिलान सेल और साइबर सेल को दे गया है वहीं देवरिया में भारतिय जंता पाठी विधान सभा रामपूर कार खाना के प्रत्याशी सुरेद चौरासिया का सैकड़ों कारिकरताओं ने सुभाश चौक पर माल्यार पंड कर धोल नगारों के साथ जोरदार स्वागत किया साथी देवरिया सदर भाजुपा प्रत्याशी शलमबानी द्रुपाठी के आगमन पर भी कारिकरताओं ने उन्हें माला पहना कर स्वागत किया है जिले में एक साथ दो दो भाजुपा प्रत्याशी का स्वागत किया गया वहीं भाजुपा प्रत्याशी सुरें चौराशी ने बताया कि मुझ जैसे गरीब परिवार के बेटे को भाजुपा ने टिकर दे कर ये साबित कर दिया है कि भाजुपा सरकार गरीब किसाण मजदूर और युवाओं की सरकार है प्रत्याशी ने बताया कि मुझ जैसे गरीब परिवार को योजना के तहट मिलने वाले राशुन में भी बड़ी धांदली की जा रही है ये भी कहा गया कि अधिकारियों के मिले भगत से ये धांदली हो रही है जिसे की लोगों को काफी जादा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है भीम नाम के डिपो होल्जर का को लेकर ये कहा गया है कि डिपो होल्जर केवल गरीब BPL लोगों के हक का राशन हड़प रहा है बलकि गाउं में मर चुके लोगों के राशन को भी वो ड़कार कर सरकारी योजनाओं में पलीता लगा रहा है कि बड़कार की साथ के लिए राशन मिलता है डियोम मिलते और चीनी के रहना है और टेल पहले मिला वों बंद कर दी ठीक है एक नमकी ठैली मिले दोंकर ने के सौट पिछली बार मिली थ्पिछली वार मीले यह कभी आजा है तब नाज कितना मिल आपको नाज मिला दो अब तो यह हमें 25 किलोई दे रहे हैं काफी दिन ते क्यों तो साथ चड़े हो उसमें आप नमें टकाट रहे हैं न वह उन्त बोली विमिन की भाई अमर नाज कैस काट रहे हूं पीछे तेना पट रहा हूं कहले लगे जिना तुम्ह ववच और पेंठीस किलोई मिलते हैं पूंच प्रतानमा ने पूछा नहीं कि दब्ल प्रतानमात यूजिना का फिर मिलना चाहिए यिए तो जो की पूछा भी जाता है प्व फिर जो लोग ना कुछ कि आदम आधी आधाए तो 2025 कुष ऐसे लोग हैं जो कुछ आसे «सी बात वे देखDINGर है, हैं डिश्बलग दो» उसके किलाब लिखखा, उसके दीप कुरेवां. क्या वजय क्या है? वो तो उसके नाम ही नहीं है जो भीम सिंग चला रहा है साथ साल से तो कैसे चला रहा था हूँ कि अब हुआ है लेकिन अभी नौटिस में तो भी आया साथ साल तेक आदमी अधिवी चला रहा है सरकारी रासन लोगों का बेच अधिकारियों को पता नहीं था क्या नहीं इतनी बड़ी लापरवाई डूटी में आपकी लापरवाई नहीं है क्या दूसरा सबसे बड़ी बा उनको यह बताया गया कि तुम्हारा इन में से मर गया इसलिए आपको रासन नहीं मिलेगा जबकि ओन डिकोर्ड अब भी चड़े हुए हैं और डीपू धारक भीम सिंग उनका रासन आज भी हड़ाब रहा है अगली ख़र चंदौली से है जहाँ पर अली नगर पुलिस ने दो शराब तसकरों से 32 लाक रुपे से जादा की शराब को बराबत किया है मौके से दो तसकरों को गिरफतार किया गया इनके अपास से दो अवैद असलेह कार्टूस भी बरामत हिए गया है मुक्बिर की सूचना के अधार पर पुलिस को ये बड़ी सफलता हात लगी है पुलिस ने डाक विभाग के पासल वैन से छुपा कर तसकरी के लिए ले जाए जा रही अवैद शराब की खेब को बरामत किया है पकड़ी गई शराब की कीमत करीब 32 लाख रुपे बताई जा रही है जो अनकारी का नुसार डाक विभाग की टीसियम गाड़ी में लगभग 215 पेटी में ये शराब ले जाए जा रही थी कि यह मुख्री सुचना में इस पेटर अलीनगर को कि डीसियम गाड़ी में भारी मातरा में शराब जा रही है विए इस उचना पर एक्सपेटर अलीनगर और उनके साथ के लोगों ने मिलकर के चंद्रका पुलिया के पास घराबंदी किया तो एक डीसियम पकड़ी गई इ दो सब पंदरा पेटी अर्याड़ा निर्वित शराब बरामु दूई इसमें करीब दो हजार मीटर शराब थी जिसकी कुल कीमत 32 लाग रुपए हैं इनके खिलाब अगली कबर बनायू से है जहां पर जंगल में लापता युवा कशव मिलने से इलाके में संसनी फैल गई वालों के मताबिक युवा घर से रहसमें तरीके से गायब हो गया था जिसकी सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस पूरे मामले की जाच पड़ताल में जुट गई थी ये मामला गाउ रोहमा गोटिया का बताय जो आ रहा है पर इस्ट पुलिस अदिक्षक की ओर से घटनास्तल का निरिक्ष्ण भी किया गया शाल या किसी अन्य साधन से गला गोट करके खी गई है पर जनों ने अवैस संबंधों के चलते कुछ लों को पे शक जाहिद किया है जिनको हिरास्त पूस्ताच की जा रही है इसमें पर जनों की तहरीर पे थाना प्रावर्ण की पुरित करके आगे की कारवाई की जाए वह यालीगर के थाना बना देवी शेतर में दहेच की मांग ना पूरी होने पर नव विवाहिता के साथ मारपीट की वारदात को अंजवाम दिया गया है मारपीट के दौरान नव विवाहिता को काफी जादा टॉचर किया गया मारपीट और करेंट लगने से विवाहिता ग तो आपको किस तरह से टॉट्चर कर रहा है क्या है मेरे को खाने को नहीं दिया अच्छा कि मेरे हाथों तरह किया आपको करन्ट को अगला भी लगाएगे अच्छा किया है परेशान किया है अपने पापा किसे पैसे लाओ तो बेटी है मेरे सपास बड़ी बेटी की साधी करती है छोटी बेटी है अभी 28 नॉंबर की साधी कि इसकी सुरक्षा वियार में प्लॉर्चर इसको दहेज लाने की है तेरी बुटा बुरी आए और कुछ है नहीं है देखना कि मकान किराई पर हम रहते हैं प्लॉर्ट पढ़ा हुआ हमारा तो प्लॉर्ट को बेच करके पैसे लाओ मैं बदायों कि दाता गंज में कोटेदार पर मिली भगत करने का आरोप लगा है बताया गया कि सरकारी राशन के कोटे से 70 कुंटल राशन चोरी हुआ है और इस मामले में एक व्यक्ति दे चौकी इंचार्ज को 40 कुंटल की तहरीर दी अजब सिंग पहले से प्रती योनिट किलो कम देता था ये भी कहा गया है कि कुछ और जगहों पर भी राशन का वित्रन किया जोना थ है इसी वज़े से गोचेदार के होस्ले इस वक्त बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं अगर भी तिन लोग दें ने टी लोग ते ओड़े दी कितने कट्टे थे असी अशी आप पाहा थे नहीं पीछे शेत में दा दूर जमतनम गां से जर दूर तर्थी दिया थाने में जी देया थाने में जी इनकी चौकी बिद्धार पाने किसको ब्लेकर आया हुं किसको प्राइब ब्रिगेट की टीम ने मौके पर पहुचते ही मामले का सग्या लिया और कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया यहां पर आग को बहुत कठीन परिश्रम करके अधक प्रयाज करके बुझा लिया गया है जानवर भी कोई अताहत नहीं हुए है और बाउट्री के पीछे भी आग भी जिसकों की बड़ी कुसरता के साथ बुझा दिया गया है बल्या की लोटा गाओ में मनियर में हुई निर्मा महत्या कांड को खुलासा पुलिस ने कर दिया है पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया कि युवा का चचेरा भाई भी हत्या में शामिल था अपर पुलिस अदिक्षक का कहना है कि चचेरे भाई के साथ मौसेरे भाई भी इस पूरे हत्याकार्ण में शामिल बताये जुआ रहे हैं मैंनपुरी के साइबर सेल टीम वाक और आवली पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है दरसल एटीम बदल का ठगी करने वाले अंतर राजी गैंग के तीन सदस्यों को मुद्बेट के बाद पुलिस ने के रफ्तार कर लिया पकड़े गया प्योक्तों से फ्रॉड करा जित की गई धनराशी को भी बरामत कर लिया गया है एस्पी ने प्रस्वारता कर दे वोगे पूरी सफलता के बारे में जानकारी दी है पुलिस लाइन के मरंजन सभागार में पुलिस अधिक्षक अशोक कुमार राई की और से प्रस्वारता आयो जित की गई थी एटियम बदल कर खातों से रुपे निकालने वाले अंतरराजी ये साइबर फ्रॉड का भाड़ा फोड़ अब किया गया है शातिर अपराधी पर कई धाराओ में केस दर्ज है तीन सातिर अपराधी वसीम अकरम और इंता वसीम जो है बुलंसार का ये गुंडाक के दाहब जिलाबदर है और दूसरा ये दोनों अलिगड़ के हैं और इनसे फिप्टी नाइन एटियम कार्ड साथ में साड़े और इनका एक लंबी क्रिमल हिस्ती है ये वांटेड भी हैं कई जन्पदों से और आज पास के जन्पदों कहते हैं ये बोपाल इंदावर में बीनों ने गटनाए की है लंबक अपराधी के दियास है और इस पर हमारी टीम ने इस गैंग को टेस्ट किया है इनको फिलाल आज जैसा आप देख रहे हैं कैस और सारी चीज़ बराम नहीं पाद जेल बेजा जा जा रहा है मिर्जापूर में पोलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है जोहां पर पोलिस ने तीन कॉंदल तीन ग्राम गांजा बरामत किया है पकड़े गाए गांजे की अंतर रास्ट्री एक कीमत करीब साथ लाख रुपे बताई जा रहे हैं गांजे के साथ पोलिस ने दो तसकरों को भी गिरफ़तार किया है शातिरों को पकड़ने वाली टीम को डियाईजी ने पंद्रह हजार रुपे का इनाम दे कर सब्मानित किया एस्पीसिटी ने प्रिसवार्दा करते हुए पूरे मामले का हुलासा किया तेकि कल रात में 215 बजे 9.30 के आसपास पुलिस को टिप आफ होती है सुचना मिलती है कि सर्टेन एमाउंट में गांजा जो है कुंटल में यहां पर आ रहा है और प्रियागराज की तरफ जा रहा है तो पुलिस इस सुचना पर एक्टिवेट होकर के स्वाट टीम और हमारी जो कच्छवा पुलिस से सक्री होकर के भोला डावा के पास कटका थाना अंदरगत कच्छवा जन्रपत मिर्जापुर में इंटरसेट करके पकड़ती इसमें एक पिकप पकड़ा जाता है उस पिकप में प्याज के बीच में या प्याज से चुपाते हुए पंदरा बीस बोरिया रखी हुई थी गाजा की जो पुलिस में पकड़ लिया है और साथ हजार रूपे के आसपास भी बरामद हुआ है इस समझने पुलिस जो भी इस एंडिपे सेट का अभियोग होता है दर्ज करके और इसी के साथ उतर प्रदेशी खबरों में फिलाल इतना ही देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिया बढ़े रही है प्राइम टीवी के साथ नमच्का आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार